कैसे हो दोस्तों, मैं हूं आपका मोहित और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Airtag के बारे में। तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो Airtag apple का एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपकी चीज़ों को फाइंड करने में मदद करता है। जो भी आपकी कीमती चीज़ है सिंपली इसको उसके साथ अटैच करके रख दो, अगर वो इन फ्यूचर गुम भी हो जाती है तो वो आप इजीली फाइंड कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग करेंगे Airtag का इन डेप्थ रिव्यू। सबसे पहले मैं बात करूंगा इसकी unboxing और फीचर्स को लेके कि इसमें क्या कुछ देखने को मिलता है आपको। इसके बाद हम लोग इसकी टेस्टिंग करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये काम कैसे करता है और अगर आपका प्रोडक्ट लॉस्ट हो जाता है तो आप इसके थ्रू कैसे फाइंड कर सकते हो। इन दी एंड हम लोग बात करेंगे क्या ये प्रोडक्ट इंडिया में वर्थ करता है और क्या आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले कर लेते हैं इसकी क्विक unboxing. ये रहा हमारा Airtag का बॉक्स जो कि काफ़ी छोटा सा है। यहाँ से आपको स्ट्रिप देखने को मिल जाती है। सिंपली इस स्ट्रिप को पुल करके अब यहाँ से आप इस पैकेट को ओपन कर सकते हो। यहाँ पे कुछ पेपर वर्क देखने को मिल जाता है। इसी के साथ यहाँ पे अब हमारा Airtag देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा छोटा है। जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे भी काफ़ी ज़्यादा छोटा है ये। अब इसकी जो पॉलीथिन है इसको रिमूव कर देते हैं। यहाँ से अब इसको धीरे से पुल करके और अब रिमूव कर देते हैं और ये आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा ग्लॉसी है। यहाँ से बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा है और ये बहुत ही अच्छा दिखने में लग रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो पॉलीथिन है ये यहाँ पे फंसी हुई है। यहाँ से जैसे ही मैं इसको तेज़ी से पुल करता हूँ एक हल्का सा साउंड आपको देखने को मिलता है इस Airtag में। इसका ये मतलब है कि ये यहाँ से एक्टिवेट हो चुका है। आप इसका साइज़ देख सकते हो, ये मेरा आईफोन 12 प्रो मैक्स का पीछे एप्पल लोगो है और ये है Airtag का साइज़। ये इतना छोटा है, अगर मैं इसके कैमरा बम से कंपेयर करके दिखाऊं तो ये इसके भी अंदर आ सकता है और अगर थिकनेस की बात करें तो ये इस फ़ोन से भी पतला है। तो दोस्तों ये है हमारा Airtag जो कुछ इस तरीके से दिख रहा है और मेरे हिसाब से ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। एकदम मिनिमलिस्टिक था इसका डिज़ाइन है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। दोस्तों इसकी एक बहुत ही अच्छी बात है, इसमें आपको रिमूवेबल बैटरी देखने को मिल जाती है जो कि नॉर्मली आपको कार कीज़ में या वॉचेस में देखने को मिलती है और वो ईजीली अवेलेबल हो जाती है। तो वो वाली आपको बैटरीज देखने को मिल जाती है। तो ये मेरे हिसाब से बहुत ही कमाल की बात हो जाती है। इसको कोई चार्जिंग वगैरह करने का झंझट नहीं है। सिंपली जो भी आपका प्रोडक्ट है उसमें आप इसको अटैच करो और ले जाओ। अगर आप इसको किसी बैग वगैरह में यूज़ करना चाहते हो तो डायरेक्ट उसको इस बैग में डाल सकते हो, किसी वॉलेट में यूज़ करना चाहते हो वॉलेट में डाल सकते हो, या फिर किसी ड्रोन वगैरह में यूज़ करना चाहते हो तो उसके साथ भी अटैच कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपको इसको as a key chain use करना है या फिर किसी भी चीज़ में आपको इस चीज़ को टाई अप करना है तो उसके लिए आपको अलग से एक चीज़ खरीदनी पड़ेगी जो कि है ये। ये मैंने एप्पल से नहीं खरीदा है because Apple का जो था वो बहुत ही ज़्यादा महंगा था। ये मैंने थर्ड पार्टी खरीदा है, करीब तीन सौ रुपये के आसपास मुझे अमेजोन पे मिल गया। आप भी वहाँ से खरीद लेना because इतना ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, नॉर्मल सा है। और इसको अटैच करना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सिंपली इसको इसके अंदर डालो और यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से अटैच हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा मिनिमलिस्टिक है और आप देख सकते हो कि ये मेरी टोटल मेरी एक फिंगर के बराबर आ रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप किसी भी चीज़ में इसको लगा सकते हो।
अब बात कर लेते हैं इसको एक्टिवेट करने की। तो इसको एक्टिवेट करने के लिए सिंपली आप जैसे ही आप अपने Airtag को अपने फ़ोन के पास लेके आओगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट पे टैप करो। अब यहाँ पे सेलेक्ट करो कि आप किस चीज़ पे लगाना चाहते हो, फॉर एग्जाम्पल कीज़। तो वहाँ पे आप नेक्स्ट करके यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करोगे, आपके जो Airtag है ये कनेक्ट हो जाएंगे आपके फ़ोन से। अब आपका ये Airtag यूज़ करने के लिए एकदम तैयार है और इसको आप किसी भी जगह यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके कुछ फीचर्स की। तो सबसे पहला फीचर तो यही था कि इसमें रिमूवेबल बैटरी देखने को मिल जाती है। दूसरा फीचर आपको इसमें देखने को मिलता है कि ये I P sixty seven ratings के साथ वाटर एंड डस्ट रेसिस्टेंट है। तो मेरे हिसाब से ये भी बहुत ही कमाल की बात हो जाती है। इसी के साथ ये इतना छोटा सा प्रोडक्ट है, इसके बाद भी इसमें काफ़ी लाउड स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। ये आवाज़ अगर आपने एयरपॉड्स की आवाज़ सुनी हुई है, अगर आप फाइंड माई एयरपॉड करते हो और जो एयरपॉड साउंड रिलीज़ करते हैं उससे लगभग दो गुना ज़्यादा साउंड है और ये काफ़ी ज़्यादा लाउड है। और सबसे सरप्राइजिंग बात है कि इसमें दिखते ही नहीं है कि स्पीकर्स है कहाँ पे। तो अब फटाफट से बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। मैं अपनी कीज़ जो है वो यहाँ वहाँ रख के भूल गया हूँ। अब मैं इसको ढूंढने की कोशिश करता हूँ कि मेरी कीज़ एक्चुअली है कहाँ। या तो मैं फाइंड my app से ढूंढ सकता हूँ या फिर मैं डायरेक्टली सीरी को बोल सकता हूँ। जैसे ही मैं सीरी को बोलता हूँ कि hey Siri where is my keys, यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो Airtag है ये आवाज़ करने लगता है, ये काफ़ी तेज़ी से साउंड प्रोड्यूस करता है जिससे मैं इसको ईजिली फाइंड कर सकता हूँ। इसके अलावा एक और वे है, अगर आपका जो Airtag है ये आसपास ही है, करीब पंद्रह बीस तीस फीट के आसपास है, तो आप इसको फाइंड my app से डायरेक्टली काफ़ी बेहतरीन तरीके से ढूंढ सकते हो। ये आपको गाइडेंस देगा कि आपको इस तरफ जाना है या इस तरफ जाना है, एंड ये प्रॉपर आपको उस Airtag तक पहुंचा देगा, आपको गाइड करके। Because of यहाँ पे एप्पल की you one chip काम करती है, तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट हो जाता है। Because कई बार ऐसा होता है कि ड्रॉअर में अंदर कहीं रखी हुई है या फिर किसी पिलो के नीचे रखी हुई है, तो आपको वो साउंड सुनाई ना दे, हो सकता है। लेकिन अगर आप ये चीज़ फॉलो करते हो तो ये बहुत ही कमाल, बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करती है और इसके लिए huge thumbs up to Apple. लेकिन दोस्तों इसकी एक लिमिट है, ये करीब 25 से 30 फीट के आसपास काम करती है। अगर इससे और दूर जाते तो ये वहाँ पे काम नहीं करेगी। हाँ, लेकिन ये आपके लिए साउंड ज़रूर प्रोड्यूस कर देगी, ये ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करने लगेगी और आपको आपका प्रोडक्ट देखने को मिल जाएगा। इसके साथ इसमें और भी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर आप अपनी की से 15 से 20 फीट के पार चले जाते हो, यानी कि जितनी उस you one chip की रेंज है, अगर उस रेंज से बाहर चले जाते हो तो आपको ये फ़ोन में नोटिफिकेशन भेज देगा कि आपकी जो कीज़ हैं ये रह गई हैं पीछे, उठा लो जाके। लेकिन अगर बात करें कि आपका Airtag अगर कहीं बहुत दूर चला जाता है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपका लगेज या फिर आपकी कीज़ जो है वो कहीं गिर जाती हैं, या फिर आप किसी और जगह पे पहुंच जाते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा दूर है, तो दोस्तों ऐसी सिचुएशन में आपको अपने Airtag को लॉस्ट मोड में डालना पड़ेगा। और जैसे ही आप उसको लॉस्ट मोड में डालोगे आपके पास ऑप्शन आएगा अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन और नेम डालने के लिए। तो जैसे ही आप उसको डालते हो और अगर वो किसी भी आईफोन वाले बंदे को मिलता है तो वो वहाँ से इजीली फाइंड कर सकता है। लेकिन अगर सामने वाले बंदे के पास आईफोन हो ही ना तो अगर उसके पास एंड्रॉयड भी हुआ तो भी वो एनएफसी के थ्रू उसको स्कैन कर सकता है और आपकी जो डिटेल्स हैं उसको इजीली देखने को मिल जाएंगी, तो वो वहाँ से आप तक कांटेक्ट कर सकता है। तो दोस्तों ये तो बात तब की हुई जब वो Airtag किसी को मिल गया, लेकिन क्या हो अगर आपके पास वो Airtag जो है वो आपने किसी बैकपैक में डाला हुआ है और वो बैकपैक किसी ट्रेन में भूल चुके हो आप, एंड ट्रेन जो है वो कंटिन्यूसली ट्रैवल कर रही है यहाँ वहाँ और आपका जो बैग है वो रह गया है ट्रेन में। तो ऐसी सिचुएशन में अगर कोई भी बंदा जो आईफोन यूज़ कर रहा है, अगर वो उस Airtag के आसपास है तो उसके पास ये नोटिफिकेशन चला जाएगा कि आपके आसपास कोई Airtag है, तो वो उसको इस तरीके से भी फाइंड कर सकता है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही कमाल की चीज़ हो जाती है। तो दोस्तों ये Airtag कुछ इस तरीके से काम करता है। अगर आपकी कीज़ आपके घर पे कहीं गुम हो जाती है आप इजीली ढूंढ सकते हो। अगर वो आपकी पंद्रह बीस या तीस फीट की रेंज से बाहर चला जाता है तो भी आप उसको ढूंढ सकते हो। अगर वो आपसे काफ़ी ज़्यादा दूर चला जाता है और अगर वो किसी ऐसे नॉलेजेबल पर्सन के पास जाता है जिसको इन सब चीज़ों का नॉलेज हो, जो कि स्कैन करना जानता हो, तो आपका प्रोडक्ट आप तक पहुंच सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर आपकी कीज़ जो है वो अगर गुम हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता कि यार ये कहाँ गई, लेकिन जब ढूंढने की बारी आती है, जब आपको उस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, जब आप उस Airtag को फाइंड करना चाहते हो और आप देखते हो कि वो आसपास है ही नहीं, तो अगर उस Airtag के आसपास कोई भी आईफोन अगर आ जाता है, कोई भी आईफोन उसकी रेंज में आ जाता है, आपका Airtag ऑटोमेटिकली उस आईफोन के थ्रू अपनी लोकेशन आपके आईफोन में सेंड कर देगा। यानी कि जब भी आप अपने फाइंड my app में ढूंढोगे कि मेरा Airtags कहाँ है, वो आपको उसकी एग्जैक्ट लोकेशन सेंड कर देगा और वो सामने वाले पर्सन को ये चीज़ पता भी नहीं चलेगी और ये फुल इनक्रिप्टेड होगी। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही कमाल की बात हो जाती है, ये इस प्रोडक्ट को बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल बना देती है। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो प्रोडक्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। और अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इंडिया में इसकी प्राइसिंग जो है वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ है। अगर आपके पास कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है, नो मैटर कोई वॉलेट हो गया, फ़ोन हो गया, या फिर आप अपने बाइक के अंदर भी इसको डाल सकते हो, ड्रोन हो गया जिसको आप बचा के रखना चाहते हो, या फिर आपका डॉग क्यों ना हो गया, आप अपने डॉग के कॉलर में भी इसको लगा सकते हो। तो बेसिकली ये काफ़ी ज़्यादा काम का प्रोडक्ट है। हाँ, अभी इंडिया के अंदर इतने सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में नहीं पता होगा, लेकिन अगर बात करें इंडिया की तो इंडिया में आईफोन्स जो हैं वो बहुत ही सारे हैं। तो अगर आपका Airtag कहीं गुम हो जाता है तो इंडिया के अंदर आज की डेट में जिस हिसाब से इतने सारे आईफोन्स हैं, हाँ आपको वो प्रोडक्ट मिल सकता है, आपको उस प्रोडक्ट की लोकेशन मिल सकती है, लेकिन इसके लिए कुछ फैक्टर्स हैं। पहली चीज़ कि उस बंदे का लोकेशन जो है वो ऑन होना चाहिए और उसी के थ्रू वो आप तक अपनी लोकेशन पहुंचा सकता है। अगर वो Airtag किसी के हाथ लग गया है तो उसके पास एक एनएफसी वाला एंड्रॉयड स्मार्टफोन होना चाहिए और उसके अलावा उसको इसका नॉलेज भी होना चाहिए, नहीं तो वो कैसे भेजेगा आपको जब उसको नॉलेज ही नहीं होगा। तो कोई आईफोन आता है आसपास तो ये बहुत ही कमाल की बात हो जाती है, because वो डायरेक्टली आप तक वो लोकेशन सेंड कर देगा। ये डिपेंड करता है आपकी चीज़ के ऊपर कि वो इतना ज़्यादा वर्थ करती है, because अगर आपके घर पे कोई बच्चा वगैरह है और अगर आप उसके बैग में ये चीज़ डाल देते हो जिसको आप कभी भी ट्रैक भी कर सकते हो, तो मेरे हिसाब से ये भी बहुत ही अच्छी बात हो जाती है कि आप इसको उस तरीके से भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा मल्टीपल यूज़ हैं। इसके अलावा अगर आपके पास ये Airtag हो, होगा और आप इसको किसके लिए यूज़ करने वाले हो मुझे नीचे कमेंट्स में बताना। और I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो please that like button, channel subscribe करो, हिट the bell icon ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।